सभी साथियों को मेरा नमस्कार। आज हम आपको आधार कार्ड की तरह Pan card kaise download करते हैं, इसका पूरा process आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। आपको नए पुराने Pan card download करने की पूरी प्रक्रिया स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अब बात करते हैं Pan card download करने की प्रक्रिया के बारे में। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि भारत में तीन एजेंसी के द्वारा Pan card बनाया जाता है। नंबर एक NSDL, नंबर दो UTI, नंबर तीन ई फिलिंग income tax. जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं कि किसी एजेंसी से बने हुए Pan card आप दूसरे Pan card की एजेंसी द्वारा download नहीं कर सकते हैं। इन तीन Pan card को download करने का process अलग-अलग है। इन तीन एजेंसी के द्वारा हम अपना Pan card download कर सकते हैं। जो जिस एजेंसी से बना हुआ है, मैंने इन तीन एजेंसी के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, जहां से आप लिंक पर क्लिक करके सीधे आप साइट पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे और अपना Pan card download कर पाएंगे। जैसा कि हम आपको इस वीडियो में दिखाएंगे, तो सबसे पहले हम लोग आपको NSDL से बने हुए Pan card डाउनलोडिंग के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि जो हमारा NSDL कंपनी से Pan card बना हुआ है, आप उसके back side में देख सकते हैं कि वहाँ पर एजेंसी का नाम लिखा हुआ है। तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में NSDL वाले लिंक के सामने क्लिक करेंगे और आप सीधे इस वाले पेज पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। तो आप यहाँ से NSDL से बने हुए Pan card को download बहुत ही आसानी से कर पाएंगे। अब बात करते हैं दूसरी एजेंसी UTI के बारे में। अगर हमारा Pan card UTI से बना है तो उसके back side में UTI लिखा होगा, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख रहे हैं। तो आप लोग नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दे रखा है उस पर UTI वाले लिंक पे क्लिक करेंगे और आप सीधे इस वाले पेज पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। तो आप लोग UTI से भी बने हुए Pan card को इस वाली वेबसाइट से बहुत ही आसानी से download कर पाएंगे। अब हम लोग बात करते हैं Pan card की तीसरी agency e filling income tax agency के बारे में। तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक पर क्लिक करेंगे और इस पेज पर सीधे रिडायरेक्ट हो जाएंगे। तो आप लोग अपना आधार नंबर डालकर और OTP वेरीफाई कर अपना Pan card बहुत ही आसानी से download कर पाएंगे।
तो हमने आपको तीनों एजेंसियों के बारे में बता दिया है pan card डाउनलोडिंग के बारे में। तो हम आपको अब इस वीडियो में बताएंगे कि यूटीआई से बने हुए Pan card को कैसे download करते हैं। तो इसका कंप्लीट process मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे और सर्च बार में UTI pan card download लिखेंगे। जैसे ही UTI pan card download लिखेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आएगा। तो हम लोग सबसे पहली वाली लिंक पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने इस तरह का पेज ओपन होगा, जहां पर हम लोग Pan card, अपने Pan card पर जो डेट और मंथ ईयर्स मेंशन है वो लिखेंगे, सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे। तो हम सारी डिटेल फिल कर लेते हैं, उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक करते हैं। जैसा कि देख रहे हैं मैंने सारी डिटेल फिल कर ली है और सबमिट बटन पे क्लिक करते हैं। जैसे ही सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो मेरे सामने वेरीफाई कॉन्टैक्ट डिटेल्स का एक पॉपअप विंडो खुल के आई है। जैसा कि आप देख रहे हैं मेरा pan number ये, मोबाइल नंबर ये दिया हुआ है और आप लोग यहाँ पर कैप्चा डालेंगे और कंसेंट देंगे, उसके बाद गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे और जो हमारा मोबाइल नंबर लिंक होगा पैन के साथ में उस पर हमें एक ओटीपी प्राप्त होगा। तो हमने ओटीपी पे क्लिक किया तो ओटीपी हमारे नंबर पे सेंड कर दिया गया है। ओके करेंगे और यहाँ पर जो हमारा मोबाइल नंबर पैन से जुड़ा हुआ है उस पर ओटीपी आ गया है। तो हम लोग इस ओटीपी को यहाँ पर एंटर करेंगे। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि ये ओटीपी आ गया है और इस ओटीपी को हम लोग यहाँ पे एंटर करेंगे। जैसे ही ओटीपी को एंटर करेंगे और सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो मेरे सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होकर आएगा। ये देख रहे हैं इसने हमें सीधे पेमेंट गेटवे साइट पे रिडायरेक्ट कर दिया है, जहां पर हमारा पेमेंट जो है आठ रुपये छब्बीस पैसे शो हो रहा है। अगर हमारा Pan card तीस दिन या उससे ज़्यादा का पहले का बना हुआ है तो हमें आठ रुपये छब्बीस पैसे का पेमेंट करना होगा। अगर तीस दिन के अंदर कोई आपने नया बनवाया है, करेक्शन किया है, तो आप फ्री में download कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर अपना mobile number, email ID enter करेंगे और उसके बाद में कंफर्म पेमेंट पे क्लिक करेंगे। जैसे ही कंफर्म पेमेंट पे क्लिक करते हैं तो ये हमें एक नए पेज पर रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। आप लोग देख रहे हैं कि हमको पेमेंट गेटवे पेज पे रिडायरेक्ट कर दिया है, जहां पर credit card, debit card, internet banking, wallet, QR, UPI से पेमेंट कर सकते हैं। तो हमें यहाँ पर क्यूआर से पेमेंट करना है, तो हम लोग क्यूआर कोड पे क्लिक करेंगे और मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे। जैसे ही मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे तो नीचे हमारे सर्च देखिए यहाँ पे क्यूआर कोड दिया हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे और अपने फ़ोन पे को ओपन करेंगे।
मैंने इस पर क्लिक किया है, क्लिक here to scan पर क्लिक करेंगे, क्यूआर कोड आ गया है और हम लोग अपने फ़ोन पे को ओपन करेंगे जैसा कि आप देख रहे हैं। और ऊपर क्यूआर कोड पे जो एरो दिखाई दे रहा है उस पर क्लिक करके इसको हम लोग स्कैन करेंगे। जैसे स्कैन करेंगे तो इस तरह का एक गेटवे ओपन होकर आएगा और यहाँ पे प्रोसीड टू पे पर क्लिक करेंगे। जैसे ही प्रोसीड टू पे पर क्लिक करेंगे मेरा पेमेंट डन हो जाएगा और ये हमें मेन पेज पर रिडायरेक्ट कर दिया गया है। तो हम दोबारा से PAN number, date of birth सारी चीज़ें यहाँ पर एंटर करेंगे और उसके बाद में सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही सबमिट करेंगे तो देख रहे हैं कि मेरा e application number, PAN number, जो मोड है एप्लीकेशन का ई पैन है और ये देखिए the e PAN link has been sent to mobile number. ये लिंक जो है मेरे इस मोबाइल नंबर पे भेज दिया गया जैसा कि आप देख रहे हैं। इस लिंक पे हम लोग क्लिक करेंगे और ये देखो लिंक पे क्लिक किया तो हमें एक नए पेज पे रिडायरेक्ट कर दिया गया। उस लिंक से जो हमारा मोबाइल नंबर ऐड होगा उस पर एक ओटीपी आया है, हम लोग ओटीपी डालेंगे और यहाँ सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देख रहे हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होकर आया है। यहाँ पे download e PAN PDF, download e PAN XML लिखा है, तो हम लोग अपना पीडीएफ में download करेंगे। तो जैसे ही पीडीएफ पे क्लिक करते हैं तो मेरा पैन जो है पीडीएफ में download होने लगा है। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं मेरा पैन download हो गया है और हम लोग इसको ओपन करते हैं। जैसे ही हम लोग इसको ओपन करेंगे तो आप देख रहे हैं कि मेरी फ़ाइल जो है ये पासवर्ड प्रोटेक्टेड है। तो हमारा जो पासवर्ड है वो डेट ऑफ बर्थ है। जैसे आपका पासवर्ड आपकी डेट ऑफ बर्थ है, आप उसको एंटर करेंगे और सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो देखिए आपके सामने आपका Pan card download हो गया है। तो आप देख रहे हैं कि बहुत ही आसान स्टेप्स को फॉलो करके आप अपने Pan card को download कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अगर आपके मन में कोई भी कन्फ्यूज़न हो तो कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके बताएं। धन्यवाद।